परिचाए मम्मी, क्या आप जानती हैं कि नगर निगम हमारे महले की सफाई पर करोणों रुपे खर्च करता है? हाँ, मैं जानती हूँ. आशीश, क्या तुम नगर निगम का वार्शिक रख रखा व्याय निकाल सकते हो? मम्मी, यह एक लंबी करना है? नहीं आशीश, यदि तुम गुणन के नियम अच्छी तरह से जानते हो, तो यह एक बहुत ही सरलगणे थे. बच्चो, इस पार्ट में आप बड़ी संख्याओं पर मूल संक्रियाओं के प्रदशन को जानेंगे. आउ सीखें बड़ी संख्याओं को जोड़ना बड़ी संख्याओं को घटाना बड़ी संख्याओं को गुणा करना बड़ी संख्याओं का विभाजन करना बड़ी संख्याओं पर संक्रियाएं मूल संक्रियाएं चार प्रकारकी होती हैं, जिनका प्रदशन हम बड़ी संख्याओं पर कर सकते हैं. ये हैं जोड़ना, घटाना, गुणा करना और विभाजन करना. आईए, एक एक करके इन्हें देखते हैं. जोड एक जोड़ की संक्रिया में जोड़ी जाने वाली संख्याओं को योज्य और परिडाम को योगफल कहा जाता है. शुरू करने से पहले, आईए, हम जोड़ के कुछ नियमों को समझते हैं. एक संख्या को शून से जोड़ने पर वही संख्या प्राप्त होती है. शूने को योगात्मक सर्वसमी का या एक रूपता के नाम से जाना जाता है. जैसे 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 9 में शूने को जमा करने पर हमें 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 9 ही प्राप्त होता है. एक संख्या और एक को जोड़ने पर संख्या का परवर्ती प्राप्त होता है. जैसे 6, 7, 4, 2, 1, 9, 0, 8 में एक जमा करने पर हमें 6, 7, 4, 2, 1, 9, 0, 9 प्राप्त होता है. जोकी मूल संख्या से ज्यादा है. योजियों का क्रम, योगफल या जोड़ को प्रभावित नहीं करता है. आएए अब बड़ी संख्याओं को जोड़ना सीखते हैं. हम तीन बड़ी संख्याओं 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 9 और 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 को जोड़ने से शुरू करते हैं. सबसे पहले भारतिये स्थानिये मानचाड बनाते हैं. अब संख्याओं को एक दूसरे के नीचे लिखते हैं. संख्याओं को जोड़ते हैं. इकाई के स्थान के अंक से शुरू करते हैं. फिर आगे दहाई के स्थान, सेगड़े के स्थान और इसके आगे बढ़ते हैं. अता हमें योगफल 8, 5, 7, 9, 0, 0, 0, 3, 0 प्राप्द होता है. आईए अब हम योगई एक शब्द समस्या को हल करते हैं. एक शिल्प प्रदर्शनी के पहले दिन 3, 4, 9, 8, 7, 6, 5, 2 लोगों ने दौरा किया. दूसरे और तीसरे दिन दर्शकों की संख्या 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3 और 5, 6, 3, 2, 4, 8, 7, 9 हो गई. कुल कितने लोगों ने प्रदर्शनी का दौरा किया? पहले दिन दर्शकों की संख्या 3, 4, 9, 8, 7, 6, 5, 2 थी. दूसरे दिन दर्शकों की संख्या 4, 5, 6, 7 घटाना या व्यवकलन. एक घटाओ की संक्रिया में बड़ी संख्या व्यवकल्ले कहलाती है, छोटी संख्या व्यवकल्प कहलाती है और घटाओ को अंतर कहा जाता है। आगे बढ़ने से पहले आईए घटाओ के नियमों को देखें। किसी संख्या में से 0 को घटाने पर घटाओ के रूप में वही संख्या प्राप्त होती है, जैसे कि 3-0-6-7-2-3-1-4-9 में से 0 घटाने पर 3-0-6-7-2-3-1-4-9 ही प्राप्त होता है। किसी संख्या में से 1 को घटाने पर उस संख्या का पूर्ववर्ती प्राप्त होता है, जैसे कि 7-4-6-2-3-1-9-5-4 में से 1 घटाने पर 7-4-6-2-3-1-9-5-3 प्राप्त होता है, जो कि मूल संख्या से छोटा है। घटाव की संक्रिया में संख्याओं का क्रम घटाव को प्रभावित करता है। आईए अब हम बड़ी संख्याओं पर घटाव का प्रदेशन करते हैं। 4-3-2-9-8-7-1-2-3 से 9-8-7-6-3-2-5-4 को घटाएं। पहले भारतिये स्थानिये मांचाट बनाते हैं। 4-3-2-9-8-7-1-2-3 व्यवकल्य है क्योंकि ये सबसे बड़ी संख्या है। 9-8-7-6-3-2-5-4 व्यवकल्य है क्योंकि ये सबसे छोटी संख्या है। व्यवकल्य को लिखें। इसके नीचे व्यवकल्य को लिखें। संख्याओं को घटाएं। अब इकाई के स्थान के अंक से शुरू करते हैं। फिर आगे दाई के स्थान, सैकड़े के स्थान और इसके आगे बढ़ते हैं। अंतर 33 करोड 42 लाक 23,889 प्राप्त होता है। आइए अब हम घटाओं से जुड़ी शब्द की समस्या को हल करने का प्रयास करते हैं। वजय द्वारा बैंक को 1,9,8,2,7,3,4,5,6 रुपए का रिन वापस किया जाना है। अब तक उसके द्वारा 4,5,3,2,1,8,7,9 रुपए का रिन चुकाया गया है। उसे शिश कितना रिन चुकाना है। बैंक को वापस की जाने वाली कुल राशी 1,9,8,2,7,3,4,5,6 रुपए है। चुकाय गई राशी 4,5,3,2 रुपए का रिन चुकाया है। गुणा एक गुणा की संक्रिया में संख्या जिसका गुणा किया जाता है गुण कहलाती है। वो संख्या जिससे गुणा किया जाता है गुणा कहलाती है और परिणाम को गुणा कहा जाता है। आईए हम गुणा के कुछ नियमों को देखते हैं। एक संख्या को एक से गुणा करने पर वही संख्या प्राब्द होती है। जैसे कि 9876 को एक से गुणा करने पर 9876 ही प्राप्त होता है। एक संख्या को 0 से गुणा करने पर 0 प्राप्त होता है। 5689 गुणे 0 बराबर 0 जब किसी संख्या का गुणा 10 से किया जाता है, तो संख्या के दाई और एक 0 जुड़ जाता है। 4,358 गुणे 10 पराबर 43,580 जब किसी संख्या का 100 से गुणा किया जाता है तो संख्या के दाइं और दो शुन्ने चुड़ जाते हैं 1265 गुणे 100 पराबर 126,500 आईए अब हम जालक गुणा तक्नीक का प्रयोग करते हुए एक दो तीन का गुणा चार पांच छह से करते हैं तीन पंक्तियों और तीन इस्तंभों वाली एक तालिका बनाईए शीर्षपर आणी रेखा में 22 से दाइं एक दो और तीन लिखें दाइं तरफ उपर से नीचे की ओर 4,5 और 6 लिखें विकन की साहिता से तालिका की हर टिबबे को दो भागों में विभाजित करें एक और चार का गुणा करें परिणाम को पहले डिबे में 0,4 के रूप में लिखें दो और चार का गुणा करें और परिणाम को दूसरे डिबे में शुन्ने आठ के रूप में लिखें. अब नीचे से विकण तत्वों को जूड़ें. सबसे नीचे के विकण में केवल एक तत्व है. तालिका में नीचे अंतिम इस्तंभ में आठ लिखें. इसके उपर वाले विकण में तीन तत्व हैं. पांच, एक और दो. उनका योगफल आठ है. जहां विकण समावत होता है, वहाँ पर आठ लिखें. तीसरे विकण में पांच तत्व हैं. दो, एक, शुन्ने, एक और छे. उनका योगफल दस है. शुन्ने और हासिल एक को अगल विकण में लिखें. इसमें पांच तत्व हैं. एक आठ, एक पांच और शुन्ने. हासिल को जोडने के बाद, उनका योगफल सोला है. चह और हासिल एक को अगले विकण में लिखें. इसमें तीन तत्व हैं. भाजन में एक संख्या जिसे विभाजित किया जाता है, उसे भाजि के रूप में जाना जाता है। संख्या, जिससे भाग दिया जाता है, उसे भाजक कहा जाता है। परिणाम को भाग फल कहा जाता है। और संख्या जो अंत में बश्ती है जब भाजक भाजी को पूर्तियां विभाजित नहीं कर पाता वो शेष फल कहलाती है। आईए विभाजन के कुछ नियमों को देखते हैं। एक संख्या को एक से विभाजित करने पर वही संख्या प्राप्त होती है। 3 4 6 7 1 2 4 5 भाग 1 बराबर 3 4 6 7 1 2 4 5 किसी संख्या को उसी से भाग देने पर एक प्राप्त होता है। 5 6 0 9 8 7 1 2 भाग 1 बराबर 5 6 0 9 8 7 1 2 शूने से विभाजन परिभाशित नहीं है। 5 6 7 9 5 4 3 2 भाग 0 परिभाशित नहीं है। 5 6 6 1 2 3 1 1 बराप नहीं होताए। 6 9 8 7 6 5 4 6 1 2 भाग 10 पराबर 9 8 7 6 5 4 यदि किसी संख्या को 100 से भाग देते हैं, तो उस संख्या के दाइं इयोर से 2 शूने हड जाते हैं। 412-36-500-100 बड़ाबर 412-36-5 आईए अब हम 2-30-625 को 2-75 से विभाजित करना जानें. दिखाया नुसार दो संख्याओं को नीचे लिखें। 275 से काफी बड़ा है और इसमें 8 बार 275 से भाग दिया जा सकता है यानि 2200 इसलिए 8 को दाई और तथा 2200 को 2306 के नीचे लिखते हैं। घटाएं और घटाव 106 को नीचे लिखें। आओ खेलें। क्लिक करें और कॉलम क की वस्तूओं को कॉलम खात की वस्तूओं के साथ सुमिलन करें। एक फूल बेचने वाले ने 2009 में 4,56,88,931 फूल, 2010 में 5,66,12,345 फूल और 2011 में 89,66,56,321 फूल बेचे। तीन साल में उसने कुल कितने फूल बेचे। एक लंबी दूरी का धावक 225 अंदर राश्ट्रिय स्तरकी इस परधाओं में एक, दो, चार, नौ, नौ, आठ, साथ, पांच मीटर की दूरी तै करता है। वो एक इस परधा में कितनी दूरी तै करता है। एक दिश में 2, 5, 4, 6, 8, 8, 7, 6, 4 बच्चे हर साल पैदा होते हैं। उन में से 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, दो बच्चों को टीका लगाया जाता है। ऐसे बच्चों की संक्या ग्यात कीजिए जिन्हें टीका नहीं लगाया गया है। हमने क्या चर्चा की। एक जोड की संक्रिया में जोडी जाने वाली संक्याओं को योज्जे कहा जाता है। एक घटाओ की संक्रिया में सबसे बड़ी और सबसे छोटी संक्याएं व्यवकल्ले और व्यवकल्प कहलाती हैं। एक गुणा की संक्रिया में गुणा की जाने वाली संक्या और संक्या जिससे गुणा किया जाता है गुणे और गुणा कहलाती है। एक विभाजन की संक्रिया में भाग दी जाने वाली संख्या और वो संख्या जिससे भाग दिया जाता है, भाजे और भाजक कहलाती है। शूने को योगात्मक सर्वसमी का कहा जाता है, एक को गुनक सर्वसमी का कहा जाता है।